Hello friends, welcome back to my channel. So आज ही इस वीडियो में आप सबको बताने वाली हूँ simple four tucks blouse की कटिंग। तो यहाँ पे मैंने अस्तर को प्रेस कर लिया है और साथ में टू फोल्ड में कर लिया हुआ है। तो इसमें मैं आपको कटिंग सबसे पहले दिखाऊंगी, फिर मेन फैब्रिक में। तो नीचे से इसको सबसे पहले हम लोग सीधा कर लेंगे। तो ये मैंने सीधा कर लिया है, यानी स्केल की मदद से मैंने लकीर खींच लिया है। अभी हम लोग यहाँ से लेंथ लेंगे। तो जैसे मेरा लेंथ है तेरह इंच मुझे तैयार चाहिए, तो मैं चौदह इंच पे निशान लगा रही हूँ। आपको भी वैसे ही करना है, जितना भी आपका लंबाई है प्लस वन इंच कर लेना है। ऊपर की तरफ भी हम स्केल की मदद से सीधा कर लेंगे। और यहाँ पे हम लोग मेज़र करेंगे अपने शोल्डर का। तो यहाँ पे शोल्डर मैं साढ़े छः इंच की ले रही हूँ, क्योंकि मेरा बैक साइड का गला है चार इंच तैयार रहेगा। नीचे से भी हम लोग साढ़े छः इंच पे निशान लगाएंगे। और यहाँ पे आर्म होल की लेंथ हम लेंगे साढ़े छः इंच, क्योंकि छोटे साइज़ का हम लोग बना रहे हैं। और इसको भी स्केल की मदद से मिला लेंगे। तो यहाँ पे हम लोग अपने बस्ट का मेज़र करेंगे। तो बस्ट है तीस इंच का, बॉडी मेजरमेंट है फ्रेंड्स, तो इसीलिए हम लोग बत्तीस के साइज़ से बनाएंगे। तो यहाँ पे आठ इंच पे मैंने निशान लगा दिया है और अभी हम यहाँ पे मार्जिन के लिए लेंगे। नीचे की तरफ जितना भी हमारा कमर है, तो कमर है छब्बीस इंच का, तो चौथा भाग प्लस यहाँ पे डाट के लिए ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव इंच और मार्जिन का जितना ऊपर मार्जिन लिया है उतना ही नीचे भी मार्जिन लेंगे। और फिटिंग और लाइन को फिटिंग से और जो मार्जिन लाइन है मार्जिन से मिला देंगे। अभी हम लोग आर्म होल का शेप देंगे। तो यहाँ पे हमने आर्म होल का भी शेप दे दिया है। नेक की चौड़ाई ढाई इंच यानी टू पॉइंट फाइव इंच की ले रही हूँ और जो इसकी गहराई है वो साढ़े चार इंच ले रही हूँ, जो हमारा चार इंच तैयार हो जाएगा। और यहाँ पे जैसा भी आपको गला चाहिए वैसे आपको गला ड्रॉ कर लेना है। तो जैसा मुझे अपने शेप के अनुसार यानी गोल गला चाहिए तो मैंने गोल में शेप दे दिया है गले का। और नीचे की तरफ आर्म होल की तरफ हम लोग हाफ इंच का डाउन करेंगे, क्योंकि छोटा गला है इसलिए। तो इस तरह से हमारा बैक साइड का जो मेज़रमेंट है वो कंप्लीट हो चुका है। अभी हम लोग इसकी कटिंग कर लेंगे, साथ में नेक की भी कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा जो बैक साइड का पार्ट है वो कटिंग हो चुका है। अभी यहाँ पे मैं नोचेस लगा रही हूँ फिटिंग लाइन में, तो इससे हमें पता चले कि ये हमारे फिटिंग पॉइंट है। जब हम फिटिंग लगाएंगे तब।
तो ये हो चुका है, अभी फ्रंट साइड का कट करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले मैं यहाँ से ले रही हूँ हुक और आई पट्टी के लिए मार्जिन ले रही हूँ, क्योंकि ये फ्रंट साइड का हुक है और हम डायरेक्ट फैब्रिक पे कट कर रहे हैं और इसके जो मार्जिन है, इसको हम लोग स्केल की मदद से सीधा कर लेंगे। तो मैंने सीधा कर लिया है, अभी मैंने बैक साइड का पार्ट लिया हुआ है और मार्जिन के बाद से हम लोग अपने बैक साइड का पार्ट को रखेंगे अच्छे से। उसके बाद जैसा है हमारा बैक साइड का पार्ट, सबसे पहले तो हम वैसे ही चौक की मदद से इसको ड्रॉ कर लेंगे पूरी में। तो यहाँ पे इस तरह से आपको करना है, जैसा मैं कर रही हूँ वैसे ही सेम आपको ट्रेस कर लेना है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि हमने ट्रेस कर लिया है और अभी हम लोग मार्किंग करेंगे क्योंकि हमें यहाँ पे डार्ट लगाना है फ्रंट साइड में। तो यहाँ पे फिटिंग के बाद मैं हाफ़ इंच की मैंने एक्स्ट्रा लिया, उसके बाद मार्जिन लिया क्योंकि यहाँ पे आर्म होल में हमारा डार्ट लगेगा। उसके बाद इसी लकीर को हम नीचे की तरफ़ मिला देंगे क्योंकि हमारे नीचे भी हमारा डार्ट लगेगा तो उसके लिए भी यहाँ पे मार्जिन ऐड हो जाएगा। अभी हमें क्या करना है, नीचे की तरफ़ भी यानी लेंथ में भी हमें हाफ़ इंच एक्स्ट्रा लेना है फ्रंट साइड में क्योंकि यहाँ पे जो डार्ट लगेगी हमारी नेक की साइड में और यहाँ पे फिटिंग की साइड में उससे हमारा मार्जिन चला जाएगा तो उसके लिए भी हमें मार्जिन लेना है। जो हमारा सारी जो मार्जिन है डार्ट के लिए वो हमें सारी मार्जिन लेनी पड़ेगी, वरना हमारा जो ब्लाउज है वो लेंथ में आ, कम हो जाएगा। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने मार्जिन हाफ़ इंच और ले लिया है। अभी हम लोग डार्ट के लिए निशान लगाएँगे। तो देखिए आपका जितना भी कमर है आपको उसका यानी हाफ़ लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं अपने कमर का हाफ़ ले रही हूँ, आप लोग देख सकते हो। इस तरह से भी आप लोग मेज़र कर सकते हो। तो ये हमारा जो सेंटर डार्ट है यहाँ पे आ गया। उसके बाद नेक की तरफ़ से तो सबसे पहले नेक का जो हमारा मार्किंग है वो हम कर लेते हैं। तो आपको जितना भी नेक चाहिए, जैसे मुझे छः इंच तैयार चाहिए तो मैंने साढ़े छः इंच लिया है और इस तरह से मुझे गोल गला ही चाहिए तो उसकी मैंने यहाँ पे गोल गला बना दिया है। अभी हमें यहाँ से देखिए जो मार्जिन लिया है वो उसके ऊपर से हम लोग इस तरह से लेंगे, इसका भी हमें सेंटर निकालना है। तो इस तरह से हमारा जो सेंटर नेक की तरफ़ का डाट है उसके लिए भी हमने निकाल लिया, यहाँ से दो इंच ऊपर की तरफ़। और आर्म होल का शेप, फ्रंट का शेप हमें देना है तो यहाँ पे मैं फ्रंट का शेप दे रही हूँ तो इस तरह से हमारा फ्रंट आएगा।
तो अभी हमारा जो आर्म होल की साइड डार्ट लगेगी वो हमारी डार्ट की लेंथ रहेगी थ्री इंच। तो इस तरह से यहाँ पे मार्किंग कर दिया है मैंने। और फिटिंग साइड की जो हमारी लगेगी वो फाइव इंच की लगेगी। और जो हमारा सेंटर डार्ट होगा हुक की पट्टी की तरफ़ से वो टू पॉइंट फाइव इंच की लगेगी।
तो यहाँ पे इसकी भी मैंने मार्किंग कर दी हुई है और जो हमारा मेन जो सेंटर रहेगा वो उसकी डार्ट की लेंथ रहेगी थ्री इंच। इस तो इस तरह से हमने डार्ट जो की जो मार्किंग है वो कर ली हुई है और सारे जो हमें डार्ट लगाने हैं उसके लिए हमने मार्जिन भी यहाँ पे लिया हुआ है। तो कहीं से भी हमारा जो ब्लाउज है वो छोटा नहीं पड़ने वाला है। सेंटर डार्ट के लिए हमने आगे जो मार्जिन लिया हुआ है वो आएगा और जो हुक की पट्टी की तरफ रहेगा वो नीचे मार्जिन हमने लिया है। तो अभी हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारी कटिंग कंप्लीट हो चुकी है। अभी हमें ये जो मार्किंग है डार्ट के लिए वो मार्किंग हमें दूसरी साइड भी लगानी है। तो यहाँ पे मेरा जो मार्किंग है वो दिख रहा है, तो मैं इसी के ऊपर मैं इस तरह से चौक से निशान लगा देती हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि हमारी जो दूसरी साइड का भी जो डार्ट का निशान है वो मैंने लगा लिया है। तो फ्रंट और बैक जो है हमारा रेडी हो चुका है। अभी मैं आपको स्लीव्स की कटिंग बताऊँगी कि किस तरह से आपको स्लीव्स कट करना है। तो यहाँ पे जो मैंने स्लीव्स का कपड़ा लिया हुआ है इसको मैंने सबसे पहले टू फोल्ड में किया हुआ है, उसके बाद मैंने और एक बार फोल्ड कर लिया है। तो ये हमारा जो फैब्रिक है वो फोर फोल्ड में हो चुका है स्लीव्स के लिए। और यहाँ पे मुझे आठ इंच का आठ इंच का फैब्रिक चाहिए, तो जितना भी मेरा कम आ रहा है उसको मैं बाद में अटैच कर लूँगी। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले नीचे की तरफ से इसको सीधा कर रही हूँ। उसके बाद से हम लोग अपना लेंथ मेज़र करेंगे स्लीव्स का। तो जैसे मुझे आठ इंच तैयार चाहिए तो यहाँ पे मैं नौ इंच का लूँगी मार्जिन के साथ, और नौ इंच पे मैं निशान लगा के इसको भी सीधा कर लूँगी। तो हमने सीधा कर लिया है। अभी हमें केप हाइट लेना है 2.5 इंच, तो मैंने 2.5 इंच पे निशान लगा दिया है। और जो स्लीव्स की मोहरी है नीचे की तरफ से ले रही हूँ तो 9 इंच है, तो मैंने साढ़े चार इंच पे निशान लगा दिया। उसके बाद मार्जिन मैंने ले लिया है। अभी हम लोग इसमें स्लीव्स का शेप देंगे, तो इस तरह से कुछ आपको शेप देना है, यानी आधी जो पहाड़ की शेप होती है उस टाइप का आपको शेप दे देना है। तो जितना भी मेरा कम हो रहा है वो मैं बाद में अटैच कर दूंगी। सबसे पहले तो मैं ऐसे ही इसको कट कर लूँगी।
तो यहाँ पे हमारी स्लीव्स की कटिंग हो चुकी है। सेंटर में यहाँ पे हम लोग नोचेस लगा देंगे। उसके बाद फ्रंट साइड का हमारा ज़्यादा कटिंग होता है, तो उसके लिए भी यहाँ पे मैंने फ्रंट साइड का कट कर लिया है। तो ये हमारा फ्रंट साइड बन गया है। तो ये यहाँ पे हम लोग एफ लिख देंगे, तो जब हम लोग अटैच करेंगे तो ये इससे हमें पता चलेगा कि ये हमारा फ्रंट साइड का है। अभी मेन फैब्रिक में मैं आपको एक एक करके कटिंग दिखाती हूँ। तो ये हमारा यहाँ से जो हमारा स्लीव्स है वो निकलेगा, तो उसके लिए ये मैंने स्लीव्स निकाल लिया है। अभी हम बैक साइड का पार्ट निकालेंगे, तो इस साइड से मैं अपने बैक साइड का पार्ट कटिंग करूँगी।
तो ये हमारा बैक साइड का पार्ट है, इसको मैंने रख दिया है और यहाँ पे मेन फैब्रिक हमारा है, मैं एक्स्ट्रा ही कटिंग कर रही हूँ। जो भी आपका सिल्क का कपड़ा वगैरह होता है तो आपको हमेशा जब अस्तर का ब्लाउज़ बनाते हैं तो थोड़ा एक्स्ट्रा ही कटिंग करके रखिए, क्योंकि जब भी हम लोग स्टिचिंग करते हैं ऐसे कपड़ों की तो काफ़ी बार जो है धागा बहुत ज़्यादा निकलता है तो इसीलिए आपको एक्स्ट्रा ही कटिंग करना है। और ये हमारा फ्रंट साइड का इस यहाँ से निकलेगा तो इसके भी हम लोग कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से आप लोग देख सकते हैं कि हमारा जो कटिंग है वो मेन फैब्रिक और अस्तर में दोनों में हो चुका है। तो आज मैंने आपको बताया simple four tucks blouse की कटिंग। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए। सो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye.